किससे पूछ ले? रहन तो मेरे बेटवा को मारना नहीं, मारूँगी अभी। तो दोस्तों अभी बज गए हैं दोपहर के डेढ़ और हम लोग ना छत पे है। बाल कैसे की हूँ पूरा। हम लोग छत पे हैं और ये लोग ना बना रही है घर, ये देखिए। दो मिनट में तैयार इनका घर। तो ये लोग अपना घर बना रही है, इनके घर में या ना आ करके मैं भी लेटी हूँ। तो बा, बाबू ना इनका पूरा घर बिगाड़ दिया है।
हेलो, नमस्ते, जय माता दी। मेरा नाम है रूबी और मैं स्वागत करती हूँ आप सबका अपने यूट्यूब चैनल gaon ki Mansi में। तो कहिए कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी अच्छे ही होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। आप सब भी अच्छे रहें यही दुआ करती हूँ माता रानी से। और जो मेरे बड़े छोटे भाई बहन माँ बाबूजी हैं उन सबको मेरा प्रणाम, चरण छूकर स्पर्श करती हूँ उनका कि आप सभी मुझे अपना आशीर्वाद दीजिए ताकि मैं और आगे बढ़ूँ, अपने चैनल को और आगे तक ले जाऊँ और अपने बच्चों के लिए जो मेरी तीन तीन बेटियाँ हैं इनके लिए कुछ कर सकूँ, इनको अच्छे से पढ़ा लिखा सकूँ, इनको लेकर जो मेरे आँखों में सपने हैं उन्हें मैं पूरा कर सकूँ। बस यही आशीर्वाद चाहिए मुझे आप सभी से, क्योंकि मैं अपनी तीनों बेटियों को बहुत अच्छे से पढ़ाना लिखाना चाहती हूँ, अच्छी स्कूल में इनका एडमिशन करवाना चाहती हूँ। अभी इस साल नहीं करवा पाई हूँ कोई मजबूरी की वजह से, तो अभी मार्च से एडमिशन शुरू होगा। तो वैसे तो मैंने तीनों का नाम इंग्लिश मीडियम में ही लिखाया था, यहीं पास में चौराहा है, वैन लगी थी, आती थी। तो अब की मैं सोच रही हूँ माही का स्कूल चेंज करवाऊँ, <clears throat> माही का स्कूल चेंज करवाऊँ, क्योंकि दो साल से जब से कोरोना ये सब महामारी फैल गई थी तो इन सब का स्कूल जाना बंद हो गया था। तो इस साल मैंने माही को ट्यूशन लगाया है और ये गांव के सरकारी स्कूल में जाती है। तो अभी मैं सोच रही हूँ मैं मेरी बिटिया को किसी अच्छे स्कूल में एडमिशन करवाऊँ मार्च में, क्योंकि मैं चाहती हूँ मेरी बेटी खूब अच्छे से पढ़े लिखे और अपने जीवन में कुछ कर सके, इस लायक मैं उसे बनाऊँ। तो यही है मेरा सपना मेरी बेटियों को लेकर। कुछ लोग जो बोलते हैं ना कि दीदी तुम बेटियों से प्यार नहीं करती हो, मुझे ऐसा क्यों लगता है बेटियों से प्यार नहीं करती हो, बाबू से ज़्यादा प्यार करती हूँ, तो ऐसा नहीं है। देखिए आपके नज़रिए का फ़र्क है, बेटी और बेटा में आप फ़र्क करके मेरी वीडियो को देखती हैं, इसीलिए आपको फ़र्क समझ में आता है। अगर सच्चे मन से, साफ मन से देखेंगी ना, पवित्र मन से, तो कुछ भी आपको नहीं दिखेगा।
वीडियो में कि मैं बेटी और बेटे में अंतर रखती हूँ, ऐसा कुछ नहीं है। देखिए बाबू छोटा है तो घर में जो छोटा बच्चा होता है, चाहे बेटी हो या बेटा हो, तो उस पर सबको ज़्यादा अपना ध्यान देना पड़ता है, क्योंकि वो छोटा होता है घर में, उसे सबकी ज़रूरत होती है। हर वक्त उसे कोई लेने वाला चाहिए, साफ़ सफाई करने वाला चाहिए, कपड़े गंदे करता है, भिगोता है, कहीं गिरता है, कहीं उठता है, तो इन सब चीज़ों में उसे कोई ना कोई तो संभालने वाला चाहिए ही ना। तो ऐसा नहीं है, अपने मन को पवित्र करके देखो, मन को साफ़ करके देखो, मन को मैला या गंदा करके ना देखो, तो सब कुछ आपको अच्छा लगेगा, सारे सब लोग अच्छे लगेंगे। बुरे मन से देखेंगे ना तो फिर सब गलत ही हमें लगेगा। ऐसा सोच नहीं रखना चाहिए, सबके लिए हमें अच्छा अच्छा सोचना चाहिए, है कि नहीं? तो अभी देखिए मैंने बातें बहुत सारी कर डाली है आप सभी से। ये शाम के समय का व्लॉग है, मैंने शुरू किया था। तो ये गए थे बाज़ार, लेके आए थे सिंघाड़ा, तो उसे मैंने रख दिया उबलने के लिए। इधर मैंने प्याज और टमाटर की बना रही हूँ सब्जी, सुबह की रखी है दाल, उसको मैं इसको सब्जी बनाने के बाद इसी में तड़का लगाऊंगी धनिया वनिया डाल करके, और ये वाली सब्जी बना लिए हैं, तो दाल और सब्जी हम लोगों की हो जाएगी। और अभी देखिए है सुबह का समय, ये सुबह का ब्लॉग है। सुबह के बजे हुए हैं साढ़े छः। बच्चों को मैं छः बजे ट्यूशन भेज देती हूँ, कभी-कभी सवा छः बज जाते हैं। छोटे बच्चे हैं तो इनको उठने में देरी हो जाती है। पहले इन सबको उठती हूँ, पहले सीधा पानी गर्म करने के लिए रखती हूँ, इन सबको नहलाती हूँ, धुलाती हूँ, चाय बनाती हूँ, तो ये लोग खाते पीते हैं। फिर तैयार करके ये लोग चली जाती हैं ट्यूशन। फिर मैं लग जाती हूँ मेरे काम में। काम में क्या, वही झाड़ू लगाना होता है, सीधा झाड़ू लगा के कभी-कभी मैं इन सब के उठने से पहले झाड़ू लगा लेती हूँ, कभी लेट हो जाता है तो नहीं कर पाती हूँ, नहीं तो सीधा मैं भी नहा लेती हूँ। बच्चों को नहला के मेरा नहाना हो जाता है और फिर चूल्हे का काम शुरू हो जाता है, जो खाना बनाना होता है, यही सारा काम। कभी-कभी ऐसा होता है कि सुबह जब मैं उठती हूँ तो बाबू उठ जाता है मेरे साथ ही। वैसे बाबू हमेशा पाँच बजे उठता है, इनको ना बहुत काम <laughs> रहता है, मेरा काम बढ़ाने के लिए उठ जाते हैं पाँच बजे। मैं उठती हूँ साढ़े चार बजे के करीब करीब उठ जाती हूँ, तो सीधा पानी गर्म करने के लिए रख देती हूँ। और जब उठती हूँ तो बहुत चुपके से उठती हूँ, कहीं मेरे साहब ना उठ जाएँ, तो मतलब बाबू ना उठ जाए, इसीलिए, क्योंकि ये सुबह उठ के बैठ जाते हैं ना। तो अभी मैं लगा रही हूँ झाड़ू, और झाड़ू लगाने के बाद सीधा जाऊँगी नहाने के लिए। एक तरफ मैंने पानी रखे हैं गर्म करने के लिए, तो नहा धो लूँगी और फिर लग जाऊँगी चूल्हे पे खाना बनाने के लिए। अच्छा हाँ, मुझे ना उस दिन किसी ने बोला था, दीदी शनिवार के दिन काली साड़ी पहना कीजिए या फिर काली सूट, तो नहीं है मेरे पास। हाँ एक साड़ी थी मेरे पास काली, लेकिन मुझे याद नहीं थी, अभी अभी याद आई।
एक काली साड़ी है मेरे पास तो शनिवार के दिन मैं उसे पहना करूँगी। <laughs> सच कहा आपने। आ, मुझे ना अभी तक याद ही नहीं था। अभी अभी आप सबसे बातें करने बैठी ना तब मुझे याद आया कि मेरे पास काली साड़ी। वैसे मैं काली साड़ी नहीं लेती हूँ मुझे लगता है कि काली साड़ी मेरे ऊपर अच्छी <laughs> नहीं लगती इसलिए मैं नहीं लेती हूँ काली साड़ी। और वो जो काली वाली साड़ी मेरे पास है ना उसको मैंने आप सभी को दिखाया भी है। उसे मैं अभी वो मैंने अलमारी में रखी है उसको निकाल कर के ऊपर रख लूँगी और शनिवार के दिन पूजा पाठ करते समय उसे पहना करूँगी। तो मैं इधर आ गई हूँ नहा धो कर के चूल्हे पे तो ये है मटर और आलू तो मटर आलू की बनेगी सब्ज़ी और ये लेके आए हैं गिमाज भी लेके आए हैं। तो मैं सोच रही हूँ कि गिमाज की सब्ज़ी कल बनाऊँगी क्योंकि मटर फिर जल्दी से ख़राब हो जाएगी और गिमाज ख़राब नहीं होती है तो उसे मैं कल सुबह उबाल करके बनाऊँगी और उसकी रेसिपी भी आप सभी के साथ शेयर कर दूँगी यही वाले चैनल पे। सेकेंड वाले चैनल पे मैं अभी कुछ नहीं कर पा रही हूँ क्योंकि ना कुछ दिखा पा मतलब कुछ हो ही नहीं पा रहा है, ब्लॉगिंग के अलावा कुछ नहीं हो पा रहा है।
तो दोस्तों अभी बज गए हैं शाम के चार और मैं बना रही हूँ मैं बना रही हूँ चाय और बच्चे यही छत पे ही हैं इकट्ठे हैं ये देखिए।
ये देखिए ये देखिए मैं भी हूँ।
नमस्ते करो ये क्या दिखा रही है?
नमस्ते चॉकलेट है ये।
ये।
नमस्ते लाइक करें सब्सक्राइब करें मेरे मम्मा को आगे बढ़िए हमें आगे बढ़ेंगे जो हमारा घर है आप भी आइए घूमने।
ये सब्सक्राइब करिए आगे बढ़ाइए हमें भी आगे बढ़ाइए। ये
तो अभी मैं बना रही हूँ चाय और बाबू भी खेल रहा है चाची के बच्चे हैं खेल रहे हैं वो देखिए खड़े हैं छोटे से हैं।
ये देखिए चाय। ये देखिए।
वो छोटे से दिख रहे हैं ना आप सभी को मेरे देवर हैं जो वहाँ पे खड़े हैं। अरे मस्ती मत करो। अरे ये आ गया है बाबू खा रहा है वो भी चॉकलेट सबके साथ। और आज के ब्लॉग को यहीं पे ख़त्म करती हूँ मिलूँगी आप सभी को कल के ब्लॉग में। तो इसके साथ आप सभी से विदा लेती हूँ। बाय बाय दोस्तों नमस्कार थैंक यू.